आज के लेसन में move topology brush का टॉपिक कवर करेंगे। तो move brush हमने लास्ट के लेसन में कवर किया है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर एक मॉडल है हमारे पास में, डॉगी मॉडल। ये डिफ़ॉल्ट मॉडल है ZBrush का। आप यहाँ पर ZBrush जब ओपन करेंगे तो लाइट बॉक्स में प्रोजेक्ट मेनू के अंदर आप देखोगे कि आपका ये डॉगी ब्रश पड़ा हुआ है। इसको आप डबल क्लिक करोगे तो ये आपके स्क्रीन में ऐड हो जाएगा। इस मॉडल के फेस पे अगर हम थोड़ा सा फोकस करते हैं तो आप देखोगे इसका जो माउथ है, इसके नीचे के लिप्स और ऊपर के लिप्स के बीच में एक गैप आ रहा है, एक स्पेस आ रहा है, ठीक है। तो अब अगर इस एरिया पे काम करना है तो आप एक simply brush move brush use करते हैं। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर बी प्रेस करना है, एम प्रेस करना है, एम फॉर मूव, और यहाँ पर ये मूव टूल आ रहा है। आप देखिए इसका कोड है वी। अगर आप वी प्रेस करते हो तो यहाँ पर आपका मूव टूल आ जाएगा। ये नॉर्मल मूव टूल है। अगर हम इस जगह पर काम करना चाहते हैं और इस ब्रश को थोड़ा सा छोटा करते हैं, यहाँ पर देखिए, तो एक प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है कि ये जो लिप्स हैं, अपर लिप्स भी साथ में जा रहे हैं। तो अगर हम अपर लिप्स पे काम कर रहे हैं तो लोअर लिप्स हैं वो भी साथ में जा रहे हैं, तो हमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। इसको कैसे हम सॉल्व करें। तो ऐसे एरिया को मूव करने के लिए या ऐसे टोपोलॉजी या मेस पे काम करने के लिए आपके पास में एक स्पेसिफिक मूव टूल होता है जिसको हम टोपोलॉजी मूव टूल बोलते हैं। तो आपको बी प्रेस करना है और एम प्रेस करना है। तो देखिए मूव से जितने, एम से जितने भी ब्रश आ रहे हैं सारे एक्टिव हो जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ब्रश मिलेगा move topology. ध्यान रखना यहाँ पर move brush जो आपका है ये अलग है और move topology brush जो है वो अलग है। आपको इस ब्रश को यूज़ करना है। तो इसका कोड है टी, तो आप टी प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपका ये ब्रश लोड हो चुका है। अब ये क्या ऑप्शन देता है कि अगर बीच में कोई गैप आ रहा है तो अपर और लोअर ये दोनों पे आप अलग-अलग काम कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर हमें काम करना है तो देखिए लोअर लिप्स को हम ऐसे करेंगे, अपर लिप्स में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है, या फिर अपर लिप्स पे हम काम करेंगे तो लोअर लिप्स में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। दोनों को ये अलग-अलग काउंट करेगा। तो अगर हम ब्रश का साइज़ भी थोड़ा सा बढ़ा देते हैं तो देखिए लोअर लिप्स पे ही काम हो रहा है, राइट। तो ये इसकी खासियत है। तो आपको ध्यान ये रखना होता है कि यहाँ पर जो आपके ब्रश का सेंटर पॉइंट है, बिल्कुल सेंटर पे जो पॉइंट बन के आ रहा है, ये पॉइंट जहाँ पर आप क्लिक कर दोगे ये उसी पर काम करना स्टार्ट करेगा। डजेंट मैटर कि उसका रेडियस कितना बड़ा है। तो हम यहाँ पर देखिए सेंटर पॉइंट रखते हैं नीचे, थोड़ा सा दूर करके दिखाते हैं और इसको नीचे लेके आते हैं। तो देखिए अपर लिप्स में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो हम इस तरह से इस पार्ट पे काम कर सकते हैं आसानी से। यहाँ पर इसको भी बाहर लेके आ सकते हैं इस टाइप से। आप इसी टाइप से इसके साइड पे भी काम कर सकते हो या अपर लिप्स को भी अलग-अलग दिखा सकते हो। ये देखिए इसका फेस।
इस तरह से आपने ओपन कर दिया और अच्छे से काम कर लिया इस इस एरिया में। लाइट बॉक्स में यहाँ पर देखिए एक डेमो हेड के नाम से एक मॉडल पड़ा हुआ है। यहाँ पर भी इसके लिप्स जो हैं ऊपर और नीचे दो अलग अलग पार्ट में डिवाइड हैं, बीच में गैप है। अगर आप पे काम करना है तो यहाँ पर देखिए move topology से आप आसानी से काम कर पाओगे और इसके लिप्स को थोड़ा सा और अच्छा बना सकते हो। ये देखिए नीचे के गैप को भी हम कवर कर सकते हैं अच्छे से। ये देखिए अलग अलग काम कर रहा है। पर अगर यहाँ पर अंडू करते हैं एक बार से और यहाँ पर नॉर्मल move brush को यूज़ करते हैं बी एम वी, तो नॉर्मल मूव टूल आ गया है। अगर इससे हम काम करना स्टार्ट करेंगे तो देखिए अपर लिप्स भी साथ में जा रहा है, जिससे अपर लिप्स का जो डिज़ाइन है, जो मॉडल है वो चेंज हो रहा है। अगर अपर लिप में काम करेंगे तो लोअर लिप्स जो है वो भी डिस्टर्ब हो रहा है। अब इसी टाइप से आप देखोगे कि इसकी आइज़ में भी बीच में गैप है, अपर एंड लोअर जो मेस है वो अलग अलग है। पर move brush का अगर यूज़ किया और उसका रेडियस इतना बड़ा है कि लोअर पार्ट को कवर कर रहा है तो लोअर पार्ट को भी वो मूव कराएगा। लेकिन ब्रश मूव और टोपोलॉजी ब्रश हमें यूज़ करना है तो अपर पे अगर आपको काम करना है तो आसानी से आप अपर पे काम कर सकते हैं और लोअर पे काम करना है तो आप आसानी से लोअर पे काम कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने move topology और मूव टूल के बीच में जो डिफरेंस था वो अच्छे से देख लिया है। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट करिए आपको और कौन सी नीड है, किस टॉपिक पे आपको वीडियो बनवाना है ZBrush पे। Thank you.